और दोस्तों, मैं JKSET LASET NTA NET paper one के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो रहेगा Abductive Reasoning. दोस्तों, ये एक पार्ट है हमारे पिछले वीडियोस का जिसमें हमने डिस्कस किया था arguments और typesofarguements। कल भी हमने कुछ typesofarguements डिस्कस किए थे, उसमें एक बचा था जो यह है Abductive Reasoning, या इसको आप एब्डक्टिव आर्ग्यूमेंट भी बोल सकते हो। तो इसको हमें आज डिस्कस करना है। उसके बाद हम पढ़ेंगे जो कि इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो कि Venn Diagram है। और Venn Diagram के बाद हमारा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है साइलोगिज्म। लेकिन साइलोगिज्म को हम सॉल्व करेंगे बाय Venn Diagram से, वो भी हमें पढ़ना है। इसलिए साइलोगिज्म को पढ़ने से पहले आपको Venn Diagram समझना होगा। तो Venn Diagram हम आज ही पढ़ेंगे। आज हम Venn Diagram को अच्छे से समझ लेंगे और कल हम फिर साइलोगिज्म करेंगे और उस पर कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। तो Venn Diagram शुरू करने से पहले हम पढ़ेंगे ये जो हमारा रह गया था एक Abductive Reasoning. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं बताऊं कि अभी तक जितने भी टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं उन सारे टॉपिक्स का लिस्ट आपको मिलेगा प्ले लिस्ट में, जहां पे JKSET, LASET, NTA NET के नाम का लिस्ट है और उन सारे यूनिट्स की पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी telegram channel पर। अगर आप में से किसी ने टेलीग्राम ग्रुप अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आज टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और वहां से वो पीडीएफ फाइल्स देख लीजिए। और इसके अलावा अगर किसी को paper 2 education है उसके वीडियोस भी आपको मिलेंगे प्ले लिस्ट में, जहाँ पे एजुकेशन paper 2 के नाम का लिस्ट है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक Abductive Reasoning. वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें ना तो, अ, deductive reasoning यूज़ कर सकते हैं या ना तो हम inductive reasoning यूज़ कर सकते हैं। जो हमारे पास स्टेटमेंट्स होते हैं, हमारे पास प्रीमाइसेस होते हैं, ना तो वो डिडक्टिव टाइप के होते हैं और ना तो वो इंडक्टिव टाइप के होते हैं। तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं Abductive Reasoning. तो Abductive Reasoning में क्या होता है, Abductive Reasoning में abductive टाइप के स्टेटमेंट्स होते हैं, abductive टाइप के प्रीमाइसेस होते हैं। अब ये abductive का मतलब क्या है? Abductive का मतलब ये है कि जो वो स्टेटमेंट्स या वो प्रीमाइसेस जहाँ पर हम कंक्लूजन निकाल लेते हैं on the basis of guess, यानी जब हमारे पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होती है, स्टेटमेंट्स ऐसे नहीं होते हैं कि जिससे हम एक कंक्लूजन, तो कंक्लूजन निकालने के लिए हम उन स्टेटमेंट्स को जब देखते हैं, उनको अंडरस्टैंड करते हैं और उसके बाद हम एक गेस देते हैं जिसको हम कहते हैं एजुकेटेड गेस, जिसको हम, अ, फिर बोलते हैं हाइपोथेसिस भी, कि हाइपोथेसिस जब हम रिसर्च करते हैं वहाँ पर हमें हाइपोथेसिस यूज़ करना होता है। हाइपोथेसिस भी एक एजुकेटिव गेस होता है, यानी जहाँ पर हम एक गेस करते हैं कि इस टाइप का कंक्लूजन आ सकता है। तो सेम यहाँ पर भी वैसा ही होता है कि जब हमारे पास दो स्टेटमेंट्स या तीन स्टेटमेंट्स होते हैं, हम उनको अंडरस्टैंड करते हैं, लेकिन हम एक पर्टिकुलर कंक्लूजन तक नहीं पहुँचते हैं, यानी हमारे पास एक डेफिनेट कंक्लूजन नहीं होता है जो साफ वाज़ेह हो जाए उन स्टेटमेंट से, तो वहाँ पर हम एक एजुकेटेड गेस यूज़ करते हैं कि क्या हो सकता है, यानी जिसको हम कहते हैं कि लाइकली, यानी किस रिजल्ट की ज़्यादा चांसेस होते हैं हम उसी को वहाँ पे जाहिर करते हैं, तो उसी को हम कहते हैं Abductive Reasoning. यहाँ पर देख लीजिए कि we make educative guess on the basis of our observation. जो भी हम ऑब्जर्व करते हैं, जो भी हम स्टेटमेंट्स देखते हैं या प्रीमाइसेस देखते हैं, उनके बेसिस पर हम एजुकेटिव गेस करते हैं, क्योंकि हमारे पास इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन होती है। और उसके बाद हम चलते हैं जो हमारा मेन टॉपिक है वो है Venn diagram and syllogism. आज हम पढ़ेंगे Venn diagram. दोस्तों Venn diagram का मतलब क्या है इसको आप अच्छे से समझिए और याद रखिए। Venn diagram का मतलब यह है कि जब हमारे पास दो या दो से ज़्यादा चीज़ें होती हैं, या जिसको हम कहते हैं कि सेट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स या ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्टिव्स अब हमारे पास होते हैं, तो हम उनकी रिलेशनशिप को ज़ाहिर करते हैं। यानी दो चीज़ें अगर हमारे पास हैं या दो से ज़्यादा चीज़ें भी हमारे अगर हमारे पास हैं, तो उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है उसको अगर हम ज़ाहिर करते हैं, उसको अगर हम दिखाते हैं, मगर कैसे दिखाते हैं, बाय डायग्राम, यानी डायग्राम के ज़रिए, यानी फिगर के ज़रिए जब हम दो या दो से ज़्यादा चीज़ों के बारे में रिलेशन बताते हैं कि इनके बीच में इस टाइप की रिलेशनशिप है, तो उसको हम कहते हैं Venn diagram. जब भी हम डायग्राम के ज़रिए दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स की जो रिलेशनशिप है वो जब हम ज़ाहिर करते हैं, दिखाते हैं बाय डायग्राम, उसको हम कहते हैं Venn diagram. तो यहाँ पर देखिए, the main objective of this section is to test your ability. इसका मकसद ये होता है कि आपकी एबिलिटी को चेक किया जाए about the relationship between some words of a group by diagrams. यानी इसमें कुछ डायग्राम्स दी हुई होती हैं और आपका उसमें टेस्ट लिया जाता है कि आप कितना इन फिगर्स को समझ लेते हैं और किस तरह से आप उनका कंक्लूजन निकाल लेते हैं और क्या आप उनकी रिलेशनशिप को समझते हैं या नहीं समझते हैं। इसलिए ये ज़रूरी होता है और इसलिए इस टाइप ऑफ रीजनिंग को यूज़ किया जाता है। उसके बाद इन these question, यानी इस टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं इनमें क्या होता है कि सम फिगर्स ऑफ सर्कल्स, यानी जो भी फिगर्स होते हैं वो इस टाइप की फिगर्स होते हैं, सर्कल शेप में होते हैं फिगर्स, और आपको इनमें से एक फिगर चूज करना होता है, या यानी जो भी स्टेटमेंट्स होते हैं उनको कौन सी फिगर रिप्रेजेंट करती है वो आपको वहाँ पर चूज करना होता है। इसको हम अभी देखेंगे, इस पर हम एग्जांपल भी करेंगे तो ये आपको इजी से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आप देखिए इसमें फर्स्ट कंडीशन क्या होती है, यानी किस टाइप की ये फिगर्स हो सकते हैं, या हम कहेंगे कि रिलेशनशिप किस टाइप की हो सकती है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो कंडीशन फर्स्ट है वो क्या कहते हैं, अगर।
वो ग्रुप्स या वो चीज़ें डिफरेंट होंगे, जो भी चीज़ें दी हुई होंगे अगर वो डिफरेंट है, यानी उनमें कोई रिलेशनशिप नहीं है, उनमें कुछ भी चीज़ कॉमन नहीं है, तो उस टाइप के जो चीज़ें होती हैं, जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उनको जब हम डायग्राम के लिए शो करेंगे तो हम उनके बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं देंगे, यानी हम उनके बीच में गैप देंगे। जिस तरह से यहाँ आप देख रहे हो, यहाँ पर उसने कहा है कि रैट्स, काउ एंड हॉर्स, ये तीन चीज़ें हैं। रैट्स अलग किस्म के एनिमल्स हैं, काउ अलग किस्म के एनिमल हैं और हॉर्स अलग किस्म के एनिमल हैं, यानी इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। या आप कह सकते हो कि जो रैट्स है वो काव नहीं हो सकता है, या जो काव है वो रैट्स नहीं हो सकता है। इस तरह से जो हार्स है वो काव नहीं हो सकता है, या काव हार्स नहीं हो सकता है। तो इनके बीच में कॉमन नहीं है कुछ। तो इनको जब हम फिगर्स के ज़रिए शो करेंगे तो हम इस तरह से फिगर्स शो करते हैं, यानी ये रैट्स है और फिर कुछ गैप देंगे और फिर काव लिखेंगे और फिर फिर कुछ गैप देकर हॉर्स लिखेंगे, क्योंकि इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो ये पहली कंडीशन होती है। अगर आपके पास इस तरह से कुछ ऑब्जेक्ट्स होंगे, कुछ चीज़ें होंगे, उनका नाम होगा और आपको वो शो करने होंगे Venn diagram के ज़रिए, यानी डायग्राम के ज़रिए आपको उनकी रिलेशनशिप जब शो करनी होगी तो आपको देखना है कि उनमें क्या कॉमन है, क्या उनमें कुछ रिलेशनशिप है या नहीं है। अगर उनमें कोई भी रिलेशनशिप नहीं है तो आप उनकी फिगर्स अलग-अलग बना सकते हैं, जिस तरह से यहाँ पर दी हुई है। तो ये एक टाइप है। उसके बाद दूसरी कंडीशन है, देखिए दूसरी कंडीशन क्या है, if the first word is related to second word, अगर पहला वर्ड दूसरे से रिलेटेड है और दूसरा वर्ड तीसरे से रिलेटेड है, तब जो डायग्राम हम बनाएंगे वो किस तरह से बनाएंगे। देखिए अगर पहला वर्ड दूसरे से रिलेटेड है और दूसरा वर्ड तीसरे से रिलेटेड है तो इस तरह की फिगर बनेगी। जिस तरह से यहाँ पर एग्जांपल दी हुई है, यूनिट टेन्स हंड्रेड, यानी जो भी वर्ड होता है आप जानते हैं कि उसमें यूनिट भी होता है, उसमें टेन्स यूनिट मतलब इसको हम वन्स भी बोलते हैं, उसमें वन्स भी होता है, उसमें टेन्स भी होगा और उसमें हंड्रेड भी होगा। तो जिसमें हंड्रेड होता है उसमें टेन्स भी होता है, उसमें वन्स भी होता है ज़रूरी। तो, तो ये सिंपल सी बात है, यानी जहाँ पर भी ऐसी सिचुएशन होगी कि जो आपस में रिलेटेड होते हैं, या हम कहेंगे इस तरह से कि मान लो अगर हमारे पास वर्ड्स है, एक वर्ड है हमारे पास स्कूल और दूसरा वर्ड हमारे पास क्या है, क्लासरूम।
तो आप देख लीजिए यहाँ पर दो वर्ड्स हैं, स्कूल और क्लासरूम। ये सब जानते हैं कि स्कूल और क्लासरूम में रिलेशनशिप है। क्या रिलेशनशिप है कि क्लासरूम स्कूल में ही आता है, यानी स्कूल के बगैर क्लासरूम नहीं हो सकता है। जब स्कूल है तभी क्लासरूम भी हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आएगा तो ये क्या है, ये स्कूल हो जाएगा, और उसी के अंदर आता है क्लासरूम, तो ये क्लासरूम हो जाएगा। तो इसी तरह से आपको देखना है कि जो भी वर्ड्स आपको क्वेश्चन में दिए हुए हैं उनके बारे में आपको देखना है कि क्या रिलेशनशिप वहाँ पे एग्जिस्ट हो रही है और किस टाइप की वहाँ पे रिलेशनशिप एग्जिस्ट होती है, और जिस टाइप की रिलेशनशिप एग्जिस्ट होती है उसी टाइप की आपको डायग्राम बनाना है। उसके बाद हम देखते हैं कंडीशन नंबर थर्ड। अगर कंडीशन थर्ड होगी तो उस टाइम क्या होगा, कहता है कि if two all together different words are completely related to third, अगर दो वर्ड्स अलग अलग हैं उनमें रिलेशनशिप नहीं है, दो वर्ड्स अलग अलग है उनमें कोई भी कुछ भी कॉमन नहीं है, कोई रिलेशनशिप नहीं है, लेकिन वो दोनों किसी थर्ड चीज़ से बिलोंग करते हैं, किसी थर्ड चीज़ से उनकी रिलेशनशिप है, तब उस तब वहाँ पर इस टाइप की रिलेशनशिप बनेगी। जैसे यहाँ पर उन्होंने एग्जांपल दी है, इरेजर पेंसिल, इरेजर जो है वो पेंसिल नहीं हो सकता है, या जो पेंसिल है वो इरेजर नहीं हो सकता है, ये दो चीज़ें अलग अलग हैं। लेकिन स्टेशनरी हम किनको कहते हैं, स्टेशनरी में आता है वहाँ इरेजर भी आता है, वहाँ पेंसिल भी आता है, वहाँ कॉपी भी आती है, यानी वो सारी चीज़ें आते हैं स्टेशनरी में। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो पहले दो चीज़ें हैं इन दो में कॉमन कुछ भी नहीं है, इरेजर अलग चीज़ है, पेंसिल अलग चीज़ है, लेकिन दोनों मिलके आते हैं किसमें, स्टेशनरी में। तो जहाँ पर इस टाइप की कंडीशन होगी कि दो वर्ड्स अलग अलग हैं लेकिन वो दोनों मिलाकर एक चीज़ के अंदर आते हैं या एक चीज़ से वो बिलोंग करते हैं, तो उस टाइम क्या करेंगे हम कि जो मेन चीज़ है जिससे वो बिलोंग करते हैं पहले हम उसको ड्रा करेंगे और उसके अंदर फिर हम उन दो को करेंगे जो अलग अलग हैं। इन ये दो अलग अलग हैं इसलिए इनके बीच में थोड़ा सा गैप देना है, इनको हमें ज्वाइन नहीं करना है। इस टाइप की ऐसा नहीं आएगा क्योंकि वो जो दो वर्ड्स हैं वो अलग अलग है, उन दो के बीच में कोई कुछ भी कॉमन नहीं है, कोई रिलेशनशिप नहीं है, इसलिए इस टाइप की रिलेशनशिप यहाँ पे एडजस्ट होगी क्योंकि इरेजर भी आ गया स्टेशनरी में, पेंसिल भी आ गया स्टेशनरी में, इसी तरह की यहाँ पर रिलेशनशिप आपको ड्रा करना है। उसके बाद ये था कंडीशन थर्ड, उसके बाद कंडीशन फोर भी हो सकती है। कंडीशन फोर क्या कहती है, if there is some relationship between two words, अगर दो वर्ड्स को आपस में भी रिलेशनशिप है and these two words are completely related to third, लेकिन वो थर्ड से भी रिलेटेड है, दो चीज़ों को आपस में भी रिलेशनशिप है और वो दोनों को मिलाकर फिर थर्ड से भी उनको कुछ ना कुछ रिलेशनशिप होती है। तो इस सिचुएशन में हम किस तरह के डायग्राम ड्रा करेंगे, यहाँ पर देख रहे एग्जाम्पल, अगर आप लेंगे वुमेन, फिर आप लेंगे सिस्टर, फिर आप लेंगे मदर्स।
देखो जो वुमेन है, वुमेन में सिस्टर भी आता है और मदर्स भी आता है। तो इतना तो हमको पता चला यहाँ से कि वुमेन में ये दोनों चीज़ें आएंगी। तो पहले हम ड्रा करेंगे, इसको हम लिखेंगे वुमेन। अब इस वुमेन में ही हमको क्या लिखना है, इसमें हमें अगर एक चीज़ है इसको हमने लिखा कि ये सिस्टर है। अब जो मदर्स हैं अगर हम इस पर यहाँ लिखेंगे, यानी बीच में थोड़ा सा गैप देंगे, तो इसका मतलब ये हुआ कि वुमेन के अंदर सिस्टर भी आता है और वुमेन के अंदर मदर भी आता है। लेकिन यहाँ पर ये गलत फिगर होगी। क्यों गलत होगी? क्योंकि सिस्टर जो होगी वो मदर भी होगी, यानी जो, जो लेडी सिस्टर होगी किसी की, वो लेडी किसी की मदर भी हो सकती है, और जो लेडी किसी की मदर है वो किसी की सिस्टर भी हो सकती है। तो इनमें ये कॉमन है, यानी ये दो आपस में भी रिलेटेड है। ये वाली फिगर यहाँ पर गलत होगी। तो हमें क्या करना है, ये हो जाएगी वुमेन, उसके बाद यहाँ पर ड्रा करना है, ये होगा सिस्टर, उसके बाद इ-, इनको भी कॉमन करना है कुछ इस तरह से, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा मदर। तो इस तरह के इसमें सिचुएशन बनेगी, क्योंकि जो मदर है वो सिस्टर भी हो सकती है और जो सिस्टर है वो मदर भी हो सकती है। इससे पहले जो हमने एग्जांपल पढ़ी थी, पहले उसको भी एक बार फिर से देख लीजिए। यहाँ पर जो था, जो इरेजर है वो पेंसिल नहीं हो सकता है, सब जानते हैं, और जो पेंसिल है वो इरेजर नहीं हो सकता है, तो इसलिए इन दो के बीच में गैप देना था। लेकिन यहाँ पर ये क्या है कि जो सिस्टर है वो किसी की मदर भी हो सकती है और जो मदर है वो किसी की सिस्टर भी हो सकती है, और फिर दोनों बिलोंग करते हैं वुमेन से, इसलिए दोनों को हमने किस में डाल दिया, वुमेन में, और आपस में भी उनको थोड़ा सा रिलेशनशिप देना था। तो इसी को हम कहते हैं Venn diagram, यानी डायग्राम के ज़रिए आपको रिलेशनशिप शो करना होता है। तो यही डायग्राम हम यूज़ करेंगे कल जब हम साइलॉगिज्म पढ़ेंगे, उसमें यही डायग्राम हम यूज़ करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर हम चलेंगे कंडीशन पर। If two words are related to third word, अगर दो वर्ड्स रिलेटेड हैं किसी थर्ड वर्ड से to some extent but not completely, यानी to some extent but not completely, दो चीज़ें रिलेटेड हैं किसी थर्ड चीज़ से लेकिन पूरे के पूरे नहीं। जिस तरह से अभी हमने क्वेश्चन किया कि वुमेन और सिस्टर और मदर, सिस्टर पूरा का पूरा रिलेटेड है वुमेन से, इस तरह से मदर भी पूरा का पूरा रिलेटेड है वुमेन से, लेकिन कभी ऐसी भी कंडीशन हो सकती है कि रिलेशन हो सकती है लेकिन कंप्लीट नहीं, कुछ ही यानी टू सम एक्सटेंट रिलेशनशिप हो सकती है। और इसके अलावा जो फर्स्ट टू वर्ड्स हैं वो आपस में डिफरेंट है, यानी जो दो वर्ड्स हैं वो आपस में डिफरेंट हैं लेकिन वो दोनों किसी थर्ड से रिलेशनशिप रखते हैं, लेकिन पूरा नहीं। अगर ये दो वर्ड्स जो आपस में डिफरेंट है और थर्ड से कंप्लीटली रिलेशनशिप रखते हैं तो इस तरह की डायग्राम बनेगी। लेकिन जब ये कंप्लीटली इससे बिलोंग नहीं करते हैं, कुछ ही रिलेशनशिप है, तो वहाँ पर क्या करेंगे, तो वहाँ पर इसको भी आधा करेंगे, तो इसको भी आधा यहाँ पर, यानी इसका भी कुछ पोर्शन इसमें आएगा और इसका भी कुछ पोर्शन इसमें आएगा। तो इस तरह की हम वहाँ पर ड्रा करेंगे डायग्राम। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्या है, स्टूडेंट्स, दूसरा क्या है बॉयज़, और तीसरा क्या है गर्ल्स। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर क्यों इस टाइप की फिगर बन गई, देख लीजिए। जो स्टूडेंट्स है यहाँ पर हम लिखेंगे स्टूडेंट्स। अब जो यहाँ पर बॉयज़ है, बॉयज़ स्टूडेंट है, ये तो जाहिर सी बात है, लेकिन क्या बॉयज़ गर्ल्स हो सकता है, गर्ल हो सकता है? नहीं। क्या गर्ल बॉयज़ हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो इसका मतलब है ये जो हैं ये अलग-अलग हैं पूरी तरह से, लेकिन ये दोनों इससे रिलेशन रखते हैं, तो इसलिए हम इसको इस तरह से ड्रा करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे बॉयज़ और इस साइड में लिखेंगे गर्ल्स। अगर हम इस तरह का इसमें ड्रा कर सकते थे, यानी स्टूडेंट्स, और फिर यहाँ पर लिखेगा कोई बॉयज़ और फिर लिखेगा गर्ल्स। देखो इसमें क्या प्रॉब्लम थी, इसका मतलब ये हो जाएगा कि जो भी बॉयज़ हैं सारे के सारे बॉयज़ स्टूडेंट हैं, और इसका भी मतलब क्या है कि सारे के सारे गर्ल्स स्टूडेंट हैं, लेकिन कुछ बॉयज़ ऐसे भी हो सकते हैं जो स्टूडेंट्स जो स्टूडेंट नहीं भी हो सकता है, यानी कुछ अगर स्टूडेंट्स हैं लेकिन कुछ ऐसा भी होंगे, कुछ बॉयज़ कि जो स्टूडेंट नहीं भी हो सकते हैं, ऐसा भी सिचुएशन हो सकती है। या गर्ल्स अगर स्टूडेंट्स हैं लेकिन ऐसी भी कंडीशन है कि सारे गर्ल्स तो स्टूडेंट नहीं हो सकते हैं, तो जहाँ पर ऐसी कंडीशन हो सकती है कि रिलेशनशिप रखते हैं वो, लेकिन कम्प्लीटली रिलेशनशिप नहीं रखते हैं, कुछ यानी पार्टली वो रिलेशनशिप रखते हैं, तो उस टाइम पर इस तरह का डायग्राम आपको ड्रा करना है। उसके बाद हम चलते हैं कंडीशन नंबर सिक्स पर। All the three words are related to some another. अगर तीनों वर्ड्स एक एक दूसरे से रिलेशनशिप रखते हैं, अगर हमारे पास तीन वर्ड्स हैं या तीन ऑब्जेक्ट्स हैं, वो सारे आपस में यानी एक वर्ड दूसरे से रिलेशनशिप रखता है और वो तीसरे से, और वो तीसरा फर्स्ट से रिलेशनशिप रखता है, यानी कुछ ना कुछ कम्प्लीटली अगर नहीं रखते हैं टू सम एक्सटेंट अगर वो रिलेशनशिप रखते हैं, तो हम किस तरह से उनको ड्रा करेंगे। देखिए यहाँ पर है, एक है हमारे पास बॉयज़ और एक है स्टूडेंट्स और एक है एथलीट्स। यहाँ पर ये कम्प्लीटली इनको रिलेशनशिप नहीं है आपस में, लेकिन कुछ ना कुछ टू सम एक्सटेंट ये सारे आपस में रिलेटेड हैं। तो बॉयज़ में से कुछ स्टूडेंट्स हो सकते हैं, लेकिन सारे बॉयज़ स्टूडेंट्स नहीं होते हैं। इस तरह से स्टूडेंट्स में कुछ एथलेटिक्स भी हो सकते हैं, लेकिन सारे स्टूडेंट्स एथलेटिक्स नहीं हो सकते हैं। इस तरह से कुछ बॉयज़ एथलेटिक्स भी हो सकते हैं, लेकिन सारे बॉयज़ एथलेटिक्स नहीं होते हैं। तो इन सब में आपस में रिलेशनशिप है, लेकिन पार्टली। तो कैसे हम ड्रा करेंगे? ये बॉयज़ हैं यहाँ पर, तो हमने यहाँ पर स्टूडेंट्स दिया, इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ बॉयज़ स्टूडेंट्स भी हैं। और फिर हम यहाँ पर इस तरह से ड्रा करेंगे तो कुछ यहाँ पर इन सब में कुछ ना कुछ कॉमन आना चाहिए। यहाँ पर हम लिखेंगे एथलेटिक्स, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो हम लिखेंगे कि कुछ बॉयज़ एथलेटिक्स भी हैं, और यहाँ से देखेंगे तो कुछ बॉयज़ स्टूडेंट्स भी हैं, और यहाँ से अगर हम देखेंगे कि कुछ स्टूडेंट्स एथलेटिक्स भी हैं, और अगर यहाँ से हम देखेंगे कि कुछ एथलेटिक्स बॉयज़ भी हैं। तो जब भी ऐसी सिचुएशन आएगी कि जहाँ पर तीनों वर्ड्स आपस में रिलेटेड हैं लेकिन पूरा नहीं है, पार्टली है, तो वहाँ पर इस टाइप की कंडीशन बनती है, इस तरह का डायग्राम वहाँ पे आएगा। तो उसके बाद कंडीशन नंबर सेवन भी हम देख लेंगे। Two words are related to each other completely. अगर दो वर्ड्स आपस में कंप्लीटली रिलेटेड हैं and the third is entirely different from the first two, यानी लेकिन थर्ड जो है वो उन दो से अलग है। दो आपस में कंप्लीटली रिलेटेड हैं लेकिन तीसरा उनसे अलग है। तो जाहिर सी बात है जो दो कंप्लीटली रिलेटेड हैं वो इस तरह से फिगर बनेगी उनकी, और जो कंप्लीटली अलग है उसको अलग से बनाएंगे। यहाँ पर आप देख लीजिए कि क्वेश्चन में क्या कहा गया है। लायंस कार्निवोरस काउज, लायन आप सब जानते हैं लायन किसको कहते हैं, काउ भी आप सब जानते हैं। कार्निवोरस क्या होता है? कार्निवोरस उसको हम कहते हैं, उस एनिमल को हम कहते हैं जो गोश्त को खाता है या जो किसी एनिमल को खाता है। तो आप यहाँ पर पहले देख लीजिए कि इनमें से कौन कार्निवोरस है। काउ हर्बीवोरस है, यानी काउ कार्निवोरस नहीं है। तो कार्निवोर कौन है? लायन को हम कार्निवोरस भी कहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देख लेंगे जो काउ है वो अलग एनिमल है, लेकिन कार्निवोरस और लायन को आपस में रिलेशनशिप है, और किस तरह की रिलेशनशिप है? कंप्लीटली। कंप्लीटली मतलब कि जो भी लायन है, लायन जो भी है जहाँ भी है वो हमेशा कार्निवोरस है, वो हमेशा ये पूरा का पूरा कार्निवोरस है, पूरा वो गोश्त खाता है। इसका मतलब यह है कि इन दो के बीच में कंप्लीटली रिलेशनशिप है। हम ऐसा नहीं कह, अ, कह सकते हैं कि कुछ लायन गोश्त नहीं खाएंगे या कुछ लायन कार्निवोरस नहीं है, ऐसा हम नहीं कहते हैं। वो सारे लायन्स क्या होते हैं, वो कार्निवोरस होते हैं। तो हम क्या करेंगे, को कार्निवोरस जो भी हम लिखेंगे पहले और उसी में हम लायन को ड्रा करेंगे इस तरह से। अब जो काउ है वो ना तो कार्निवोरस है और ना तो वो लायन है, तो वो पूरा अलग है, तो उसको हम अलग यहाँ पे ड्रा करेंगे। तो ये भी एक कंडीशन है। तो इस तरह से आपको देखना है क्वेश्चन में कि क्वेश्चन में किस तरह के एनिमल्स या किस तरह के ऑब्जेक्ट्स की बात की गई है, उनमें किस तरह की रिलेशनशिप एग्जिस्ट हो जाती है और उसी तरह से उसको हम फिगर्स में ड्रा करते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए आप condition number eight, the first word is completely related to second, पहला दूसरे से कंप्लीटली रिलेटेड है, and third word is partially related to the first and second, पहला और दूसरा कंप्लीटली रिलेटेड है, लेकिन जो तीसरा वर्ड है, तीसरा वर्ड क्या है, वो पार्शियली रिलेटेड है किसे, फर्स्ट से भी और सेकंड से भी। किस तरह से, यहाँ पर देख लीजिए, फीमेल है एक ऑब्जेक्ट, मदर्स हैं और डॉक्टर्स है। यहाँ पर आप देख लीजिए फीमेल और मदर्स ये आपस में कंप्लीटली रिलेटेड हैं। तो जब हम इसको ड्रा करेंगे इन दो चीज़ों को, तो एक यहाँ पर बन जाएगा फीमेल और फिर बन जाएगा मदर। तो फीमेल यहाँ पर आ जाएगा तो मदर यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि जो मदर है वो डेफिनेटली फीमेल में आ जाएगा, बड़ा फीमेल होगा और उसके अंदर क्या आएगा, मदर, क्योंकि सारे फीमेल्स मदर नहीं है लेकिन सारे मदर्स फीमेल में आते हैं इस तरह से। तो इसीलिए हमने फीमेल को बड़ा कर दिया और मदर्स उसमें आएंगे। अब जो हम बात करेंगे थर्ड की, डॉक्टर्स की। डॉक्टर क्या है, वो फीमेल भी हो सकता है और वो मदर भी हो सकता है डॉक्टर। तो यहाँ पर हम किस तरह से इसको ड्रा करेंगे। अब हमें तीसरा जो ऑब्जेक्ट है वो हमें इस तरह से ड्रा करना है कि दोनों उसमें आएंगे, तो इस तरह से हम उसको ड्रा करेंगे। देख लीजिए जो मदर्स हैं उसका भी एक पोर्शन उसमें आ गया और जो फीमेल है उसका भी एक पोर्शन आ गया, तो ये बन गया यहाँ पर डॉक्टर। तो इसी तरह से आपको ये ड्रा करना है डायग्राम। जब आप क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करेंगे और उनकी रिलेशनशिप को आप यहाँ पर अंडरस्टैंड करेंगे कि किस तरह की रिलेशनशिप आती है, डायग्राम आप इजीली ड्रा कर सकते हो। इसमें इतनी कोई मुश्किल की बात नहीं है, सिर्फ आपको क्वेश्चन अंडरस्टैंड करना है और उसके साथ साथ आपको उनके रिलेशनशिप को पहचानना है कि किस तरह की रिलेशनशिप यहाँ पर एग्जिस्ट हो रही है। तो इसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं condition number nine, the first partially related to second. अगर पहला और दूसरा रिलेटेड है लेकिन पार्शियली, तो इस तरह के ड्रा करेंगे। But third is entirely different from the first, लेकिन जो थर्ड है वो डिफरेंट है, तो ये हो गया पार्शियली और ये हो गया एंटायरली डिफरेंट। उसके बाद अगर हम देखेंगे condition number ten, the first word is completely related to second, first और सेकंड कंप्लीटली रिलेटेड है तो ये हो गया कंप्लीटली रिलेटेड, लेकिन थर्ड जो वर्ड है वो पार्शियली रिलेटेड है लेकिन एक वर्ड से, फर्स्ट सेकंड से नहीं है वो रिलेटेड। तो, तो हम यहाँ पर तो हम इस तरह पूरा इसको कवर नहीं करेंगे, हम एक ही हिस्सा इसको कवर करेंगे, क्योंकि ये, क्योंकि इससे उसके कॉमन नहीं है, वो एक ही से कॉमन है यहाँ पर, तो इसलिए हम, हमने उसको एक ही के अंदर कवर कर लिया है। यहाँ पर देख लीजिए मेल्स फादर्स चिल्ड्रन, जो फादर और मेल है फादर और मेल ये कॉमन है, तो मेल जो आएगा उसी में फादर्स आएगा। उसके बाद क्या है, चिल्ड्रन। अब यहाँ पर देख लीजिए, चिल्ड्रन मेल हो सकता है, पूरे सारे चिल्ड्रन मेल नहीं होते, लेकिन चिल्ड्रन में कुछ मेल भी होते हैं, तो इस तरह से लिखेंगे। लेकिन चिल्ड्रन में कोई भी फादर नहीं होता है, तो फादर इसमें टच नहीं हो जाएगा, वो अलग रहेगा। यहाँ देख लीजिए फादर इसमें नहीं आ गया। तो ये इसी तरह से आपको इन डायग्राम को ड्रा करना होगा। तो इसके बाद हमारा टॉपिक रहेगा साइलोगिज्म, इसको हम कल डिस्कस करेंगे और कल ही हम Venn diagram यूज़ करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.